छुपकर अश्रु बहाने वालों, मोती व्यर्थ गंवाने वालों, कुछ सपनों के खो जाने से जीवन नहीं मरा करता है। ये लाइन आपको ताकत देगी दोबारा से खड़े होने के लिए। साथ में एक चीज और याद रखना है कि नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। rim defence academy की अनुभवी टीम के साथ अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से rim defence academy app. नमस्कार, rim defence academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज अपन बात करेंगे rajasthan police constable physical तैयारी करने वाले बच्चों के लिए। rajasthan police constable का क्वेश्चन पेपर और आंसर की अपलोड की गई है। उसके बाद में जो माहौल है बच्चों में वो थोड़ा सा निराशा का है। कुछ बच्चों को निराश होना पड़ा है जब उन्होंने अपना पेपर आंसर की से मिलाया है। पहले कुछ बच्चे ये मान के चल रहे थे कि मेरे बहुत क्वेश्चन ज़्यादा सही हुए हैं, मैंने इतने ज़्यादा क्वेश्चन किए हैं तो कुछ क्वेश्चन हो सकता है उसमें से गलत हो, बट उसका जिस तरह से आप प्लान कर रहे थे, जो आपने सोच रखा था, उससे अलग रिजल्ट मैक्सिमम बच्चों को मिला है और ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, सबके साथ ऐसा ही हुआ है। तो उन बच्चों के लिए जिन बच्चों को परीक्षा में एक तरह से असफल होना पड़ा है, उनके लिए मेरा एक छोटा सा संदेश होगा। एक सहानुभूति के तौर पे इस परिवार का मुखिया होने के नाते एक सहानुभूति आपको देने की कोशिश करूंगा और दोबारा से उठ खड़े होने के लिए प्रेरित करने की आपको कोशिश करूंगा। इसके अलावा आज की इस वीडियो में कितने नंबर तक फिजिकल तैयारी करना है, कौन से बच्चों को करना चाहिए, कौन से बच्चों को फिजिकल तैयारी नहीं करनी चाहिए, इस पे भी अपन बात करेंगे। साथ में रिजल्ट आपका कब तक आ सकता है, कितना समय रिजल्ट आने में लगेगा, फिजिकल कब तक हो सकता है, कितने टाइम बाद में फिजिकल के लिए कॉल होगा और आपको फिजिकल की तैयारी कैसे करनी है, तो इन सारी चीजों पे अपन डिस्कस करेंगे आज। जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं, जो बच्चे पहली बार मुझे सुन रहे हैं, वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं डिफेंस की कोई भी तैयारी करने के लिए। तो बहुत बड़ी संख्या में बच्चों को जो निराशा हाथ लगी है, जो बच्चे असफल अपने आप को मान रहे हैं इस आंसर की अपलोड होने के बाद, उन बच्चों को सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा कि हर स्टूडेंट है वो पहली बार में सफल नहीं होता है। जो भी लोग सफल हुए हैं आज तक, जिन बच्चों का अच्छा पेपर हुआ है, वो पहली बार में बहुत कम होते हैं जो पहली बार में प्राप्त करते हैं। यानी कि सफलता के लिए असफलता लाइफ में आना बहुत जरूरी है और वो हर आदमी की लाइफ में आता ही आता है। असफलता है वो सफलता के रास्ते का एक स्टैंड की तरह से है कि उस रास्ते से सबको गुजरना होता है। तो इसको आप निश्चित मत मानिए, ये फिक्स नहीं होती है कि एक एग्जाम में अगर हम फेल हो गए या एक एग्जाम में अगर हम अच्छा स्कोर नहीं कर पाए तो आगे हम कुछ नहीं कर पाएंगे। आपके लिए बहुत ऑप्शंस हैं, उन पे भी मैं बात करूंगा। बहुत ऑप्शन हैं जिनकी आप तैयारी कर सकते हो। सबसे पहले तो आपको मानना यह है कि आप किस वजह से आपके साथ ऐसा हुआ है, अर्थात असफलता एक चुनौती है, उसको स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और उसमें सुधार करो। सबसे पहले तो आपको उसको स्वीकार करना पड़ेगा कि मेरी खुद की कमी इसमें रही है, दूसरों को किसी भी रूप में दोष देने की बजाय क्या कमी रही है आपकी, किस तरह से आपने प्लानिंग किया था, क्या आपने तैयारी की थी, कैसा आपका पेपर आया है, क्या चीज कहां आपका कमी रही है, उस पर विचार करना है पूरा, और उसके बाद में फिर उसको स्वीकार भी करना है। क्योंकि आपके पेरेंट्स हैं वो सिर्फ आपको हेल्प कर सकते हैं पैसे के तौर पे, टाइम आपको दे सकते हैं, बट पढ़ना आपको खुद को ही पड़ता है, तैयारी आपको खुद को ही करनी पड़ती है। किसी भी इंस्टीट्यूट से अगर आपने ऑनलाइन ऑफलाइन तैयारी की है तो उनको भी हम दोष नहीं दे सकते, क्योंकि जितने बच्चों ने वहां से तैयारी की है उसमें से कुछ बच्चे सफल भी हुए हैं। तो अगर एक भी स्टूडेंट अगर सफल हुआ है तो उनकी मेहनत तो पूरी है, हमने कहीं ना कहीं कमी रख दी, या तो उन पे हमें विश्वास नहीं हुआ या फिर हमने उनके बताए अनुसार प्रैक्टिस नहीं की, तो वो कमी कहीं ना कहीं हमारी खुद की होती है, उस पर हमें विचार करना और उसके बाद में आगे उसके लिए प्लान करना और तुरंत उठ खड़ा होना है। और अगर एक लेवल की आपकी तैयारी हो जाएगी तो उसके बाद में आप सफल होना शुरू होंगे और एक जगह नहीं कई जगह आपका भी सिलेक्शन होगा। बहुत बार आपने देखा होगा कुछ बच्चों का एक जगह नहीं कई जगह सिलेक्शन होता है, वो इस वजह से होता है कि उनकी तैयारी थोड़ी सी अच्छी होती है। तो आपको समय को वेस्ट नहीं करना है, बेकार नहीं करना है, तुरंत अपना प्लान दूसरा करना। और आगे आने वाले समय में बहुत सी वैकेंसीज आ रही है, एलडीसी 14,000 निकल सकती है अभी, 10+2 लेवल है, 12वीं पास बच्चों के लिए होता है, सेम यही लगभग सिलेबस रहता है सारे कंपटीशंस का। इसके अलावा rajasthan police constable दोबारा भी आ सकती है। कुछ बच्चे कल भी पूछ रहे थे सर कब तक कांस्टेबल की वैकेंसी आ सकती है, तो सीईटी लागू होने से पहले भी एक वैकेंसी ड्यू है, पहले की बाकी चल रही है, तो वो वैकेंसी पहले भी निकाली जा सकती है। और सीईटी के बाद में भी आएगी तो मई जून तक तो आएगी आएगी, यानी कि 8-9 महीने के बाद में वैकेंसी पक्का आएगी आएगी। तो दूसरी वैकेंसी आपके लिए इंतजार कर रही है। इसके अलावा जिन बच्चों की हाइट 170 सेंटीमीटर या उससे ज्यादा है तो उन बच्चों के लिए सेम इसी सिलेबस में इसी रेंज के अंदर एक तरह से आपके लिए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल दिसंबर में एसएससी नोटिफिकेशन आउट करेगी। इसके अलावा एसएससी जीडी की वैकेंसी आने वाली है जनवरी के अंदर। तो कितनी वैकेंसी आपके लिए इंतजार कर रही है। और आज दोस्तों कंपटीशन थोड़ा सा टफ हो गया है, इसलिए मेहनत करिए, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती है, परंतु मेहनत करने वालों को एक दिन जरूर मिलती है। अपनी कमी स्वीकार करके तुरंत उसके ऊपर प्लान करके अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। किसी भी माध्यम से, जो भी माध्यम आपको मिलता है, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन चाहे सेल्फ स्टडी, बार बार कोचिंग्स के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है, बार बार आपको ऑनलाइन कोर्सेज परचेज करने की जरूरत नहीं है। आप बुक्स लीजिए, अगर आपने पहले से तैयारी एक बार कर ली है, समझ लिया है चीजों को, तो अब आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप सेल्फ स्टडी घर में भी कर सकते हैं, बट मेहनत आपको खुद को ही करनी पड़ेगी। हर रोज उस पछतावे के साथ मत जियो जो आप कल नहीं कर पाए। हमेशा उस नए संकल्प के साथ उठिए जो आज आप करने वाले हैं, जिससे आपका फ्यूचर अच्छा बन सकता है। कितने नंबर तक वाले बच्चों को फिजिकल तैयारी करना है, तो ये चीज किसी को भी निश्चित रूप से पता नहीं है, किसी को नहीं पता है। ये सिर्फ आपको खुद को अपना आकलन करना पड़ेगा। पिछली बार की कट ऑफ के बारे में मैं थोड़ा सा आपको आइडिया बता दूं कि पिछली बार जो पेपर था वो 75 मार्क्स का था, 75 नंबर का था। प्रत्येक प्रश्न है वो आधे अंक का था। इस बार ये प्रत्येक प्रश्न है वो एक अंक का है, 150 नंबर का पेपर है। पिछली बार 45 नंबर से शुरू होके और 65 नंबर तक भी मेरिट गई है। 45 से 65 में कितना अंतर आ गया, 20 नंबर के अंदर सारे जिलों की कट ऑफ अलग अलग रही है कैटेगरी वाइज। 45 से नीचे भी कुछ कैटेगरी में कट ऑफ रही है, जैसे टीएसपी है, एससी एसटी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट्स हैं, तलाकशुदा विधवा बहनें हैं, उनकी कट ऑफ है वो 40 से 45 के बीच में भी रही है कई जगह से। तो इस तरह से जो इतना बड़ा जो रेंज दिया हुआ है कि 40 से लेके 65 तक, और इस बार अगर अपन उसको डबल करके देखें तो एक तरह से 80 से लेके 130 नंबर तक मेरिट रह सकती है। यानी कि कहीं, और वो फाइनल की बात कर रहा हूं, तो 80 से लेके 135 के बीच में अगर आप कहीं भी हैं तो वो पिछली बार के हिसाब से ये मेरिट रहती है। अब हर बार कंपटीशन बढ़ता है। इसके अलावा इस बार पेपर थोड़ा सा टफ आया है, इसके अलावा पेपर को थोड़ा सा घुमाया भी गया है, थोड़ा लंबा भी पेपर दिया है, जिसकी वजह से कवर नहीं हो पाया टाइम के अंदर और क्वेश्चन बच्चों को समझ भी नहीं आए, की वजह से आपको नेगेटिव मार्किंग में बहुत नुकसान हुआ है। बड़ा आश्चर्य हो रहा है, 30-30 40-40 क्वेश्चन गलत हुए हैं। तो आपके साथ भी अगर ऐसा हुआ है तो उससे निराश होने की जरूरत नहीं है, उससे परेशान नहीं होना है। एक ही चीज मैं आपसे बोलता हूं कि अगर आपकी तैयारी अच्छी थी और आपने बहुत ज्यादा रिस्क नेगेटिव मार्किंग का नहीं लिया था तो आपको आराम से फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। और फिजिकल शुरू करने के लिए मैं आपको एक चीज और बता दूं कि क्यों आप इतना डर रहे हो फिजिकल तैयारी करने से। जरूरी थोड़ी है कि आप एकेडमी ज्वाइन करो, आप घर वालों के पैसे वेस्ट करो। सुबह सुबह 1 घंटे का टाइम हर आदमी को निकालना चाहिए, तो आप भी 1 घंटे का टाइम निकालिए मॉर्निंग में और दौड़ना शुरू करिए। सिर्फ 5 किलोमीटर की दौड़ ही तो है, बस उसको रेगुलर रखिए और उसको एक जो प्रोसेस उसका मैं आपको बताने वाला हूं, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको कि किन किन चीजों का ध्यान रखना है फिजिकल तैयारी शुरू करने से पहले, जिससे किसी प्रकार का पैरों में दर्द नहीं हो और आप आराम से अपनी दौड़ पूरी कर सको।
तो कोई पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है, कोई एकेडमी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। आप आराम से सुबह सुबह 1 घंटा रनिंग करना स्टार्ट कर दीजिए और उससे आप स्वस्थ रहेंगे। आप जो भी काम दिन में कर रहे हैं वो काम अच्छा कर पाएंगे। मेंटली आदमी फिट रहता है सुबह सुबह फिजिकल एक्टिविटी करने से। तो उसको आप, उसके लिए आप आलस मत करिए। बहुत से बच्चे हैं जो कुछ भी नहीं करेंगे, पढ़े रहेंगे लेकिन फिजिकल नहीं करेंगे, और करेंगे तो दूसरे पर एहसान करेंगे कि मेरे को तो उसने बता दिया इसलिए मैंने फिजिकल कर लिया, और मेरा फाइनल होगा या नहीं होगा वो मुझे बताओ तब तो मैं करूं, नहीं तो नहीं करूं। फाइनल का बेटा किसी को नहीं पता होता है, कैटेगरी वाइज कई तरह के रिजर्वेशन होते हैं। पिछली बार ओबीसी के काफी बच्चों को निराश होना पड़ा एक्समैन की वजह से, तो इस तरह से कोई पता नहीं होता है। इस बार हो सकता है और कोई नया समीकरण बन जाए और किसी कैटेगरी को नुकसान हो जाए किसी वजह से, तो फाइनल का किसी को नहीं पता होता है। फिजिकल के लिए जो 5 गुना बच्चे कॉल होंगे उनमें काफी बच्चे हो सकते हैं जिनका स्कोर ठीक ठाक है, वो भी फिजिकल के लिए कॉल हो सकते हैं। तो आप फिजिकल के लिए मेरी राय अगर मानते हो, अगर मुझे फॉलो करते हो, अगर इस परिवार के सदस्य हो, तो आपको फिजिकल तैयारी फटाफट शुरू कर देना चाहिए। बात की बात है कि आपका कट ऑफ क्या रहती है। अगर मान लीजिए कि आपने तैयारी नहीं की और आपका कॉल आ गया, तो उस कंडीशन में फिर आपका क्या होगा? कुछ भी नहीं हो सकता। जो हमने इतनी मेहनत रिटन एग्जाम में की है उसका जिंदगी भर अफसोस रहेगा। तो उसको कल्पना करके देखिए आप कि अगर एक बार अगर आ गया और आपने तैयारी नहीं की है तो पूरी मेहनत बेकार हो गई, हमेशा अफसोस रहेगा कि मैंने तैयारी नहीं की, नहीं तो मैं पास कर गया था, मेरा भी सिलेक्शन हो सकता था। और आपसे कम नंबर वाले का जिस दिन हो जाएगा ना, उस दिन तो आप अपने आप को कभी माफ नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए बेटा आप मेरी सलाह मान के आप फिजिकल जरूर शुरू कर दीजिए। सुबह सुबह 1 घंटे का टाइम निकालिए, दिन में आप अपनी जो भी पढ़ाई कर रहे हो वो अपनी रेगुलर रखिए, बट फिजिकल जरूर आपको करना चाहिए अगर आपका पेपर ठीक ठाक हुआ है। बहुत अच्छे बच्चे हैं जो रिटर्न में बहुत अच्छे मार्क्स लेते हैं और उसके बाद में डरे हुए बैठे रहते हैं कि मेरे से तो फिजिकल आज तक नहीं हुआ, मैं तो कभी रनिंग नहीं कर सकता, मेरे से कभी नहीं हो सकता। तो इतना आसान फिजिकल किसी भी एग्जाम का नहीं होता है। जितने फिजिकल एग्जाम होते हैं, चाहे आर्मी में, चाहे एयरफोर्स नेवी में, चाहे दिल्ली पुलिस में, चाहे राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर में, डिफेंस के जितने फिजिकल होते हैं, सबसे आसान फिजिकल rajasthan police constable का है। सिर्फ 5 किलोमीटर की दौड़ और उसमें भी कितना टाइम दिया गया है। तो आपको इसके लिए फिजिकल के लिए डरने की तो बिल्कुल ही जरूरत नहीं है, बिल्कुल नहीं डरना है, सिर्फ कॉन्फिडेंट रहना है, अपने आप को तैयार बस करना है। अब वो अलग अलग लोगों पे अलग अलग तरह से डिपेंड करता है। कुछ को डर लगता है उनको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है, जिनको डर नहीं लगता वो नॉर्मल प्रैक्टिस से कर सकते हैं। इसके बाद में रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो रिजल्ट आने के लिए अभी सबसे पहले आपत्ति आपसे मांगी गई है, 3-4 दिन तक आपको आपत्ति दर्ज करानी है। उसके बाद में नई आंसर की जारी होगी, इन आपत्तियों का समाधान किया जाएगा। उसके बाद में फिर आंसर की नई जारी होगी, उसके अनुसार फिर आपकी ओएमआर शीट चेक होंगी और फिर रिजल्ट डिक्लेयर होगा। पूरे राजस्थान का एक साथ होगा या जिलेवार होगा वो बाद में पता चलेगा, बट लगभग ये मानो कि इस प्रोसेस के अंदर 1 मंथ का टाइम लग सकता है और 1 मंथ के अंदर आपको आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है।
फिजिकल कब तक हो सकता है? तो रिटन एग्जाम का रिजल्ट आने के बाद 15-20 दिन का टाइम मिला है हर बार, तो इस बार भी शायद वही संभावना है, 15 दिन 20 दिन के बाद में आपको फिजिकल के लिए कॉल किया जा सकता है, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद में सिर्फ कुछ फॉर्मेलिटीज होती है, ग्राउंड वगैरह तैयार करने की, बोर्ड बनता है और एक ऑर्डर निकलता है और उसके बाद में फिजिकल शुरू हो जाते हैं। और इन सारी चीजों में एक प्रोसेसिंग में जो टाइम लगता है वही टाइम सिर्फ लगता है। अगर गवर्नमेंट चाहे, अगर पुलिस डिपार्टमेंट चाहे तो इस टाइम को कम भी किया जा सकता है, और अगर नहीं चाहे तो थोड़ा बहुत लंबा भी हो सकता है। बट अंदाजा लगभग यह है कि 2 महीने के अंदर अंदर आपके फिजिकल शुरू हो जाएंगे। जुलाई चल रही है, अगर जुलाई पूरा निकल जाएगा, अगस्त पूरा निकल जाएगा, सितंबर में हर सूरत में आपके फिजिकल शुरू हो सकते हैं। इसके बाद में तैयारी कैसे करें, बहुत इंपॉर्टेंट है। तैयारी करने के लिए बहुत बड़ा फिजिकल नहीं है ये कि इसके लिए आपको बहुत ज्यादा डरने की जरूरत है, बहुत ज्यादा भागदौड़ करने की जरूरत है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप धीरे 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 जिस तरह से मैं आपको बताता हुआ चलूंगा, बहुत जल्दी आपको क्लासेस मिलने लगेंगी जिसमें हम फिजिकल आपको स्टेप बाय स्टेप यूट्यूब पर कराने वाला हूं। जिन बच्चों का बहुत अच्छा स्कोर है उनको लगता है अच्छा स्कोर किया मैंने, दूसरों से तुलना करने के बाद में आपको लगता है बहुत अच्छा स्कोर है और आपको फिजिकल के नाम से डर लगता है, पहले आपने कभी फिजिकल किया नहीं है या कई बार आप फिजिकल में रह चुके हो। बहुत से ऐसे एग्जाम्पल भी पिछले बैच में आए हैं मेरे पास जो कभी फिजिकल पास कर ही नहीं पाए, उनको हमेशा से डर लगा है। तो उन बच्चों की जिम्मेवारी rim defence academy लेती है। एक लंबे एक्सपीरियंस में 10 साल से हम फिजिकल तैयारी लगातार बच्चों को करा रहे हैं और पूरे राजस्थान में फिजिकल के मामले में, चाहे रिटर्न के मामले में, इंटरव्यू के मामले में एक नंबर पे है परसेंटेज रिजल्ट पे। और वो किस वजह से है? आप सबके प्यार की वजह से है, आप सबके विश्वास करने की वजह से ही है। स्पेशली गर्ल्स के लिए ये बेटियों का बैच चल रहा है राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर का, जो आप देख रहे हो 600 से ज्यादा बेटियां फिजिकल तैयारी करने के लिए rim defence academy में पूरे राजस्थान से। इसी तरह से दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए पिछले बैचों में हमने जो फिजिकल तैयारी करवाई है उसका रिजल्ट आश्चर्यजनक मिला है। यानी कि इस तरह से प्लानिंग करके हम पूरी कंप्लीट तैयारी कराते हैं जिससे नए बच्चे स्पेशली जिनको डर भी नहीं लगता है और धीरे धीरे वो सारी एक्सरसाइज करने लग जाते हैं। और फिजिकल के लिए दोस्तों मेंटली स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। बहुत से बच्चे हैं जो फिजिकली तो स्ट्रांग होते हैं, बॉडी में तो बहुत पावर होती है, लेकिन दिमाग से कमजोर होते हैं। तो हम यहां दोनों तरह से तैयार करते हैं बच्चों को, मेंटली भी स्ट्रांग बनाएंगे आपको और फिजिकली भी स्ट्रांग बनाएंगे। उसके बाद में कौन रोक सकता है फिजिकल के लिए? और इसमें तो कोई मेरिट भी नहीं बनती है, सिर्फ पास या फेल होता है। तो 100% रिजल्ट मिलेगा आपको।
अगर आपको डर लग रहा है तो। हॉस्टल फैसिलिटी है गर्ल्स एंड बॉयज दोनों के लिए, और बैचेज लगातार चल रहे हैं। अगर आपको आना है तो फटाफट शुरुआत अपनी कर सकते हो। अब आपको कोई भी चीज अगर इससे संबंधित जाननी है तो कमेंट करके मुझे जरूर पूछ सकते हो आप कि आपको इससे संबंधित और क्या जानकारी चाहिए। डायरेक्ट कट ऑफ अगर आप पूछोगे कि सर इस जिले से क्या रहेगी, इस जिले से क्या रहेगी, इस कैटेगरी में क्या रहेगी, इतने नंबर मेरे आ रहे हैं, मेरा होगा नहीं होगा, फाइनल होगा नहीं होगा, ये चीज हम नहीं बता पाएंगे। इन चीजों के लिए कोई किसी को आइडिया भी नहीं है, ये भी बता दूं मैं आपको। अगर दूसरा भी कोई आपको बता रहा है ना तो वो भी सिर्फ अंदाजा लगा रहा है, और अंदाजा सही हो या नहीं हो ये बाद में ही पता चलता है, पहले नहीं पता चलेगा। तो आप इसके चक्कर में ज्यादा नहीं रहे, आपको खुद को अपने विवेक से, अपने आप से फैसला लेना है। सुनना सबकी है लेकिन करना अपने मन से है, जिससे कि आपको भविष्य में कभी ये पछतावा नहीं रहे कि ये डिसीजन मेरा नहीं था, मैंने किसी दूसरे के अनुसार डिसीजन लिया था। तो आपको खुद को डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। नई तैयारी करने के लिए ऑफलाइन बैचेज भी लगातार rim defence academy में चल रहे हैं, जो कांस्टेबल के लिए नई वैकेंसी की तैयारी करना चाहते हैं बच्चे। ऑनलाइन बैच भी एप्लीकेशन के ऊपर लगातार चल रहे हैं। जो बच्चे दूसरा भी कोई तैयारी करना चाहते हैं, जैसे राजस्थान पुलिस सब इंस्पेक्टर है, एलडीसी है, तो उनके बैचेज भी लगातार ऑनलाइन ऑफलाइन चल रहे हैं, उनमें भी आप अपनी तैयारी कर सकते हो और rim defence academy का सहारा ले सकते हो। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, thank you, धन्यवाद।